आज हम लोग करेंगे greengeeks का डिटेल्ड रिव्यू। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के बारे में बात करता रहता हूँ। वेब होस्टिंग एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में मैंने काफ़ी बात करी है इस पर्टिकुलर चैनल के ऊपर। आज हम लोग बात करने वाले हैं greengeeks hosting के बारे में। ये काफ़ी पुरानी वेब होस्टिंग कंपनी है, इसकी काफ़ी रिकमेंडेशन भी आई थी कि इसका रिव्यू करो एंड काफ़ी लोगों ने इसको as a site ground alternative भी रिकमेंड किया है। तो आज हम लोग देखेंगे कि क्या ये सही में इतनी अच्छी है कि क्या इसमें भी कुछ कॉन्स है जो आपको पता होने चाहिए। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। सो यहाँ पर अगर मैं अपने प्लान की बात करूँ तो मैं यहाँ पे फिलहाल यूज़ कर रहा हूँ इनका लाइट प्लान। ये मैंने परचेस किया था लास्ट ईयर, इसका डिटेल्ड प्रोसेस भी बताया था मैंने, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो आज हम लोग इसी प्लान के बारे में बात करेंगे। यही प्लान मेरे पास है एट प्रेजेंट। और जो मैंने वेबसाइट यहाँ पे सेट करी है वो है kpgreentest.xyz के नाम से। एंड यहाँ पर हम लोग यूज़ कर रहे हैं ओशन WP theme का और जिम टेम्पलेट है इसकी। मैं सारे टेस्ट इसी थीम और टेम्पलेट के बेसिस पे करता हूँ। एलिमेंट और बेस्ड ये टेम्पलेट है। कैशे के लिए क्योंकि यहाँ पे लाइट स्पीड सर्वर्स यूज़ हुए हैं इसलिए यहाँ पे default light speed cache plugin आपको मिलता है। मैं डिफॉल्ट सेटिंग्स पर ही इसको यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। अब अगर इसके ओवरव्यू की बात करें तो जैसे आप लोग लॉगिन करेंगे आपको इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस दिखाई देगा। अगर कोई भी आपने जो भी परचेस करके रखा है वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। अगर कुछ सपोर्ट टिकट्स है तो वो यहाँ दिखाई देंगी। तो मैं इसको यहाँ पे मैनेज पे चले जाता हूँ। यहाँ से हम लोग डायरेक्टली सी पैनल एक्सेस कर सकते हैं, ईमेल्स वगैरह एक्सेस करने हैं या फिर वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन पे डायरेक्टली जाना है तो वो यहाँ से हो सकता है। सो इंटरफेस इनका अच्छा है, इंटरफेस से मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूँ तो यूरोप में आपको कम दिखेगा एंड एशिया आते आते तक यही सर्वर रिस्पॉन्स टाइम बढ़ जाता है। अब अगर यहाँ पर मैं स्पीड की बात करूँ तो जब मैंने इसको यहाँ पे फ्रैंकफर्ट से चेकआउट किया, क्योंकि मेरे सर्वर्स यूरोप के हैं तो मैं यहाँ पे पहले मैंने फ्रैंकफर्ट से देखा, मुझे 1.33 सेकंड की यहाँ पे स्पीड देखने को मिली है जो कि अच्छी है। एंड then जब मैंने यहाँ पे यूएस से टेस्ट आउट किया तो यूएस में भी मुझे 1.5 सेकंड मिला है जो कि अगेन अच्छा है। एंड जब मैंने इसको इंडिया से किया तो मुझे 3.7 सेकंड्स मिला जो कि इतना अच्छा नहीं है, इंडिया में ये परफॉर्म नहीं करेगी। अप टाइम की बात करूँ तो यहाँ पर मैं अप टाइम इसका पिछले 225 डेज से यहाँ पे चेक कर रहा हूँ। लास्ट 30 डेज़ में जो है वो है 99.68% और जो पहले का था वो है 99.79%। तो मेरी ओपिनियन में ये जो अप टाइम है ये कुछ खास अच्छा नहीं है, कंसिडरिंग कि यहाँ पर ट्रैफिक भी नहीं आई है इस वेबसाइट के ऊपर ज़्यादा। तो शायद से क्योंकि यहाँ पर मैं इसका लाइट प्लान यूज़ कर रहा हूँ इसीलिए इसका अप टाइम इतना अच्छा नहीं है। प्रो और प्रीमियम प्लान के में भी यहाँ पर अप टाइम ज़्यादा बेटर हो सकते हैं, लेकिन इनका लाइट प्लान का अप टाइम तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और जब भी मैं यहाँ पे लोड टेस्ट करता था मेरा सर्वर अगेन क्रैश हो जाता था और अप टाइम उसका और ख़राब हो जाता था। डिटेल्ड और लेटेस्ट अप टाइम आपको मेरे रिव्यू आर्टिकल पे मिल जाएगा greengeeks के, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा।
अब हम लोग बात करते हैं इसके लोड टेस्ट की। मैंने यहाँ पे 50 वर्चुअल यूज़र्स भेजे, यूएस की लोकेशन से मैंने यहाँ पे भेजे हैं। यहाँ पर इन्होंने कॉन्स्टेंटली रिक्वेस्ट करी है एंड यहाँ पर आपको HTTP failures नहीं दिख रहे होंगे, बट जो इसका रिस्पॉन्स टाइम था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, 16,000 ms तक पहुँच गया, जो कि बहुत ज़्यादा है। ये लोड हैंडल नहीं कर पा रही थी। यहाँ पे बार बार टाइम आउट एरर आ रहा था, जो अप टाइम मॉनिटरिंग सर्विस थी वहाँ पर भी वो एरर शो कर रहा था, तो लोड ये बिल्कुल भी हैंडल नहीं कर पा रहा था। इनफैक्ट 2 रिक्वेस्ट रेट के ऊपर तो यहाँ पे गया ही नहीं है, जो रिक्वेस्ट रेट है वो 2323 के आसपास ही है। तो इसका मतलब बेसिकली ये है कि ये वाला प्लान इनका लोड हैंडल नहीं कर पाएगा। ठीक है, 1-2 यूज़र्स आ रहे हैं, हैंडल कर लेगा, या फिर 5, 10, 15 रियल टाइम यूज़र्स तक ये हैंडल कर लेगा, लेकिन उसके ऊपर ये हैंडल नहीं कर पाएगा। It's not for load handling right now. So basically ये होगा कि जो पहले के कुछ यूज़र्स होंगे उनके लिए वेबसाइट तेज़ी से लोड हो जाएगी, लेकिन जो बाद में के यूज़र्स रहेंगे उनको यहाँ पे डाउन टाइम देखने को मिलेगा। एरर नहीं आएगा, लेकिन जो उनका वेबसाइट की लोडिंग स्पीड रहेगी वो ज़्यादा बढ़ जाएगी। जैसे मान लो पहले वाले यूज़र को 1 सेकंड में मिल रहा है, तो पाँचवें वाले यूज़र को हो सकता है कि 5 सेकंड लग जाए वही वेबसाइट को ओपन करते करते। होस्ट अर्माडा और होस्टिंगर दोनों के लोड टेस्ट रिजल्ट अच्छे थे, उसका रिव्यू आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। अगर आपको चाहिए तो एक बार आप लोग वो भी जाके देख सकते हो। कैशे प्लगइन की बात करूँ तो लाइट स्पीड सर्वर्स मिलते हैं, इसलिए लाइट स्पीड कैशे प्लगइन का यहाँ पर आप लोग यूज़ कर सकते हो। डेटा सेंटर की बात करी जाए तो आपको यूएस, कनाडा और यूरोप में देखने को मिल जाएगा। इंडिया में इनका कोई डेटा सेंटर नहीं है एट प्रेजेंट, इनफैक्ट पूरे एशिया में नहीं है। डोमेन नेम की बात करूँ तो आपको फ्री डोमेन नेम इनके हर प्लान के साथ मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी टेम्प्रेरी डोमेन नेम नहीं देखने को मिलता है। अगर आपको अपनी वेबसाइट खुद से प्रीव्यू करके देखनी हो तो उसके लिए यहाँ पर टेम्प्रेरी डोमेन नेम्स आपको नहीं मिलेंगे। बैकअप्स की बात करूं तो जैसे ही आप लोग इनके वेबसाइट पे जाएंगे आपको यहाँ पे दिखेगा कि ये लोग फ्री नाइटली बैकअप प्रोवाइड कराते हैं, लेकिन इसको आप लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हो अपने एंड से। अगर आपको यहाँ पे रिस्टोर करना है या फिर इनफैक्ट बैकअप्स को एक्सेस भी करना है तो यहाँ पर मुझे सपोर्ट रिक्वेस्ट रेस करनी पड़ती है, customer support से बोलना पड़ता है कि मुझे बैकअप्स यहाँ पे रिस्टोर करने पड़ते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये लोग बैकअप्स अवेलेबल रहते हैं, लेकिन आप उसको यहाँ पे कंट्रोल नहीं कर सकते हो, ना ही आप लोग मैनुअली बैकअप्स ले सकते हो। So that's very bad. और जब मैंने उनसे पूछा कि मेरे बैकअप्स यहाँ पे कब कब अवेलेबल हैं, तो जब मुझे इन्होंने डेट्स बताई तो ये हर दिन के बैकअप्स अवेलेबल नहीं थे, बीच बीच में इन्होंने यहाँ पे स्किप कर दिए। 12th था, 9th था, 6th था, 7th कहाँ गया पता नहीं, सेकंड के बाद डायरेक्ट 6 आ गया, थर्ड फोर्थ फिफ्थ कहाँ गया पता नहीं, 38 है, 28 है। तो बीच बीच के ये लोग बैकअप्स यहाँ पे स्किप कर रहे थे मेरे केस में। एंड जब मैंने इनसे बोला कि मुझे यहाँ पे रिस्टोर करनी है मेरी वेबसाइट 7 जुलाई को, तब इन्होंने यहाँ पे मुझे एक टर्म्स ऑफ कंडीशन उठा के भेज दिया कि GreenGeeks यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराता है, लेकिन आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि आप खुद अपना बैकअप्स मैनेज करो, हम लोग तो सिर्फ यहाँ पे नाम के लिए दे रहे हैं। एंड then जब मैंने उनसे पूछा कि क्या बैकअप्स रोज़ ले रहे हैं, तो उन्होंने ये लिख के भेज दिया कि yes we are performing backups every day but they periodically overwritten. अब इसका क्या मतलब है वो मुझे एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन मुझे मेरे बैकअप्स नहीं मिले हर दिन के। एटलीस्ट लास्ट 14 डेज़ का तो यहाँ पे बैकअप होना चाहिए था, लेकिन वो चीज़ मुझे यहाँ पे प्रोवाइड नहीं हुई।
So that's very bad. मैंने बहुत सारी वेब होस्टिंग कंपनीज का रिव्यू किया है, बहुत सारे बैकअप सिस्टम्स यूज़ करे हैं and this is one of the worst backup experience in my case. इतना बेकार, मतलब बैकअप मैं यहाँ पर रिस्टोर ही नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे खुद को ही नहीं पता है कि कब आपने बैकअप लिया है कब नहीं लिया है। तो मतलब ही क्या बैकअप का है, इस बैकअप सर्विस का आप लोग करोगे भी क्या अगर आपको रिस्टोर करने का ऑप्शन ही नहीं मिले जिस डेट पे आप लोग चाहते हो। It's extremely bad. Ease of use की बात करूँ तो ये ईजी है यूज़ करना, इनका इंटरफेस भी काफ़ी फ्रेंडली है, सी पैनल भी आप लोग इजीली एक्सेस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे मेजरली फेस करने को नहीं मिली है। सपोर्ट की बात करूँ तो कभी इनका सपोर्ट अच्छा था, कभी ओकेश था, कभी काफ़ी टाइम ले रहा था। तो सपोर्ट में यहाँ पे काफ़ी ऊपर नीचे वाला एक्सपीरियंस रहा है मेरे साथ। It is decent but not the best. And मेरा एक केस भी हुआ था यहाँ पर जब मुझे मेरी कार्ड डिटेल्स यहाँ पे डिलीट करनी थी। यहाँ पे मैंने दिसंबर 4, 2020 को बोला था कि जो मैंने परचेज़ किया है आप लोग मेरी कार्ड डिटेल्स को हटा दीजिए। एंड then इन्होंने कहा कि आपको यहाँ पर एक कार्ड तो रखना ही पड़ेगा, ऐसे कैसे हटा दें हम लोग, आपको तो कार्ड रखना ही पड़ेगा, आप दूसरा कार्ड पहले डालो फिर उसके बाद ही आप ये वाला अपना कार्ड डिलीट कर सकते हो। तो फिर मैंने उनको फिर से भेजा, फिर मैंने यहाँ पर एक GDPR की एक गाइडलाइंस होती है जो मैंने उनको भेजी कि अंडर राइट टू इरेजर मुझे ये चीज़ डिलीट चाहिए, तब जाके इन्होंने अल्टीमेटली वो डिलीट किया। यही चीज़ अगर पहले करते तो ज़्यादा अच्छा रहता। अब बहुत सारे लोगों को नहीं पता रहता है कि इस तरीके से भी आप लोग एक्शन ले सकते हो, so that's bad. Inode count की बात करूँ तो आपको इनके लाइट प्लान पे 1,50,000, इनके प्रो प्लान पे 3 लाख और इनके प्रीमियम प्लान पे 5 लाख मिलता है। तो इनोड काउंट यहाँ पे अच्छी खासी आपको देखने को मिलती है। ना इससे पहले मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि greengeeks ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है, लेकिन अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करके। ज़रूरी नहीं है greengeeks से परचेस करो, कुछ और भी परचेस कर सकते हो मुझे सपोर्ट करने के लिए। इसकी अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो लाइट प्लान इनका स्टार्ट होता है $2.49 पर मंथ से, प्रो प्लान है इनका $4.95 पे, प्रीमियम प्लान है $8.95 पर मंथ पर। एंड जो इनकी रेगुलर प्राइसिंग है वो काफ़ी हायर साइड पर है। और ये वाली प्राइसिंग आपको तब मिलेगी जब आप लोग 3 साल के लिए लोगे। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं लाइट प्लान यहाँ पे 3 साल के लिए लेता हूँ तो मुझे 2.49 पर मंथ लगेगा। एंड जब अगर मैं इसको 2 साल के लिए लेता हूँ तो 3.95 हो जाएगा और 1 साल के लिए 4.95 हो जाएगा। Server location Europe, US, Canada का है। पेमेंट के लिए आप लोग क्रेडिट कार्ड से कर सकते हो, पेपाल का ऑप्शन नहीं है। एंड refund policy में यहाँ पर आपको 30 डे की refund policy मिल जाती है। माइग्रेशन की बात करूँ तो ये लोग कहते हैं कि ये लोग फ्री वेबसाइट माइग्रेट करके देंगे आपको, लेकिन then यहाँ पर हम लोग आते हैं तो ये लोग सारी वेबसाइट से माइग्रेट नहीं करके देते हैं, जो यहाँ पे लिस्टेड है सिर्फ उसी से करके देते हैं, और जो यहाँ फिर सी पैनल यूज़ कर रहे हैं सिर्फ उससे करके देते हैं। या फिर अगर आपको वर्डप्रेस करानी है जहाँ पे सी पैनल नहीं है तो फिर ये लोग कहते हैं कि एक वेबसाइट तो हम फ्री में करके देंगे और उसके ऊपर यहाँ पर आपको $15 देना पड़ेगा। साइट बिल्डर की बात करूँ तो साइट पैड साइट बिल्डर है जो कि अच्छी बात है। CDN में आपको क्लाउडफ्लेयर CDN मिल जाता है, SSL free SSL सभी वेबसाइट के लिए आपको मिल जाएगा।
टेक्नोलॉजी की बात करूँ तो लाइट स्पीड सर्वर्स का यहाँ पे यूज़ हुआ है, PHP 7 का सपोर्ट है, Node.js, Perl, Python आप लोग यहाँ पे इनके शेयर्ड होस्टिंग प्लान पे यूज़ नहीं कर पाओगे, उसके लिए आपको इनका VPS plan लेना पड़ेगा। अब इससे पहले मैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के ऊपर आऊँ, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। अब अगर मैं इसके कुछ प्रोज की बात करूँ तो यहाँ पे लाइट स्पीड सर्वर्स का यूज़ किया गया है, स्पीड इसकी अच्छी है, ईज़ ऑफ यूज़ है, यहाँ पर काफ़ी इजीली यूज़ कर पाओगे and site pad site builder भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो इसका जो Backup management है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है। लोड टेस्टिंग में भी कुछ खास रिजल्ट्स मुझे नहीं मिले थे, सपोर्ट भी ठीक ठाक ही है और इसके कोई डेटा सेंटर भी नहीं है एशिया में। सो टू बी फ्रैंक, मेरे टेस्ट रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग मुझे ये इतनी अच्छी नहीं लगी है। स्पीड हाँ ठीक है, अच्छी है, लाइट स्पीड सर्वर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं, लेकिन apart from that backup management, up time, इनका सपोर्ट कुछ मुझे यहाँ पर अच्छा देखने को नहीं मिला है। एंड मैं नहीं जानता यहाँ पर लोग इसको कैसे बोल रहे थे कि ये साइट ग्राउंड का ऑल्टरनेटिव है, मुझे तो ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है। In fact fast comet, Kemi cloud Hostinger मुझे इससे काफ़ी अच्छी लगी है एंड जो अभी नई कंपनी आई है होस्ट अरमाडा, वो भी मुझे इससे बेटर ही लगी है मेरे टेस्ट रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग। बट अगर आपको यहाँ पे greengeeks चाहिए ही चाहिए तो एक सिनेरियो जहाँ पर आप लोग इसका यूज़ कर सकते हो वो ये है कि अगर आपकी यूरोप की ऑडियंस आ रही है तो फिर आप लोग इसका यूज़ करो, आपको स्पीड भी अच्छी देखने को मिल जाएगी। और अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो, अगर आपकी ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है तो इसकी तरफ देख सकते हो, एंड इंडियन ऑडियंस है तो फिर इसको लेने का ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग रिव्यू वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.